एक बार एक हाथी jungle में जा रहा था। वह अपनी ही धुन में चला जा रहा था। रास्ते में चींटियों का एक घोंसला था। हाथी ने अनजाने में उसे पर पैर रख दिया, जिसके वजह से घोंसला बिखर गया। चींटियों की रानी ने हाथी से कहा, हे गजराज, आप कृपया कर देखकर चलिए। आपके कदम इतने भारी हैं कि आसपास की चीजों को नष्ट कर देते हैं। मेरा घोंसला टूट गया पर मैं इसे बना लूँगी, मगर हर कुछ जो टूट जाता है जोड़ा नहीं जा सकता। आपसे विनती है कि थोड़ा ध्यान रखिए। हाथी को चींटियों की बात सुनकर शर्मिंदगी महसूस हुई। उसने कहा कि आगे से वह ध्यान रखेगा। घर जाकर हाथी ने अपनी पत्नी को सारी बात बताई। हथिनी ने हाथी से कहा, आप jungle में सबसे विशाल शरीर रखते हैं, सबसे शक्तिशाली जीव है। आपने jungle को इतनी बार परेशानियों से बचाया है। आप एक चींटी की बात पर ध्यान क्यों दे रहे? आप जैसे चाहे वैसे बाकियों को रहना होगा। अगर चींटियों को इससे दिक्कत है तो वह कहीं और घोंसला बनाए। हाथी को हथिनी की बात सही लगी। वह फिर से उसी रास्ते गया और इस बार जानबूझकर उसने चींटी के घोंसले पर कदम रखा और हंसता हुआ चला गया। उसने मुड़कर भी नहीं देखा कि उसके वजह से चींटियाँ किस हालत में हैं। ऐसा वह बार बार करने लगा। चींटियों की रानी बहुत उदास हो गई। अब एक चींटी ने सोच लिया कि हाथी को सबक सिखाएगी। अगली बार जब हाथी आया, तब वह चींटी हाथी के सूंड में घुस गई। जब हाथी अपने घर पहुँचा, तब चींटी ने उसके सूंड के अंदर उसे काटना शुरू किया। हाथी दर्द से चिल्ला उठा। हाथी का विशाल शरीर उसके घर के दीवार से टकराया और हाथी ने खुद से ही अपने घर को तोड़ दिया। तब जाकर हाथी को समझ आया कि उसे क्या भूल हुई है। ठीक इसी कहानी के तरह हमारे जीवन में भी कुछ लोग होते हैं जो हमें गलत राह पर ले जाने की कोशिश करते हैं। अगर हम उनकी बातों में आ गए तो कहीं ना कहीं हम अपने घर और परिवार के लिए नासूर बन जाते हैं और सब कुछ नष्ट कर बैठते हैं। अगर हमारे पास ताकत है तो हमें उसे सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि कमजोरों को परेशान करना चाहिए।